परमेश्वर पिता का हम धन्यवाद करते हैं। आज हम प्रभु के वचन के मनन के लिए पढ़ेंगे मत्ती रचित सुसमाचार उसका तेरहवां अध्याय और उसका इकतीस आयत से लेकर अट्ठावन आयत तक हम पढ़ेंगे और उस पर मनन करेंगे। उसने उन्हें एक और दृष्टांत दिया, स्वर्ग का राज्य राई के एक दाने के समान है, जिसे किसी मनुष्य ने लेकर अपने खेत में बो दिया। यह सब बीजों से छोटा तो होता है, पर जब वह बढ़ जाता है तब सब साग पात से बड़ा होता है और ऐसा पेड़ हो जाता है कि आकाश के पक्षी आकर उसकी डालियों पर बसेरा करते हैं। उसने एक और दृष्टांत उन्हें सुनाया, स्वर्ग का राज्य खमीर के समान है, जिसको किसी स्त्री ने लेकर तीन पसेरी आटे में मिला दिया और होते होते वह सब खमीरा हो गया। ये सब बातें यीशु ने दृष्टान्तों में लोगों से कही और बिना दृष्टांत वह उनसे कुछ न कहता था कि जो वचन भविष्यवक्ता के द्वारा कहा गया था वह पूरा हो। मैं दृष्टांत कहने को अपना मुंह खोल-, खोलूंगा, मैं उन बातों को जो जगत की उत्पत्ति से गुप्त रही हैं प्रकट करूंगा। तब वह भीड़ को छोड़कर घर में आया और उसके चेलों ने उसके पास आकर कहा, खेत के जंगली दाने का दृष्टांत हमें समझा दे। उसने उनको उत्तर दिया, अच्छे बीज का बोने वाला मनुष्य का पुत्र है। खेत संसार है, अच्छा बीज राज्य की संतान और जंगली बीज दुष्ट की संतान है। जिस शत्रु ने उनको बोया वह शैतान है। कटनी जगत का अंत है और काटने वाले स्वर्गदूत है। अतः जैसे जंगली दाने बटोरे जाते और जलाए जाते हैं, वैसा ही जगत के अंत में होगा। मनुष्य का पुत्र अपने स्वर्गदूतों को भेजेगा और वे उसके राज्य में से सब ठोकर के कारणों को और कुकर्म करने वालों को इकट्ठा करेंगे और उन्हें आग के कुंड में डालेंगे, जहां रोना और दांत पीसना होगा। उस समय धर्मी अपने पिता के राज्य में सूर्य के समान चमकेंगे, जिसके कान हो वह सुन ले। स्वर्ग का राज्य खेत में छुपे हुए धन के समान है, जिसे किसी मनुष्य ने पाया और छिपा दिया और मारे आनंद जाकर अपना सब कुछ बेच दिया और उस खेत को मोल ले लिया। फिर स्वर्ग का राज्य एक व्यापारी के समान है, जो अच्छे मोतियों की खोज में रहता था।
जब उसे एक बहुमूल्य मोती मिला तो उसने जाकर अपना सब कुछ बेच डाला और उसे मोल ले लिया। फिर स्वर्ग का राज्य उस बड़े जाल के समान है जो समुद्र में डाला गया और हर एक प्रकार की मछलियों की मछलियों को समेट लाया। और जब जाल भर गया तो मछुए उसको किनार किनारे पर खींच लाए और बैठ कर अच्छी अच्छी तो बर्तनों में इकट्ठा की और निकम्मी निकम्मी फेंक दी। जगत के अंत में ऐसा ही होगा। स्वर्गदूत आकर दुष्टों को धर्मियों से अलग करेंगे और उन्हें आग के कुंड में डालेंगे, जहाँ रोना और दांत पीसना होगा। क्या तुमने ये सब बातें समझी? उन्होंने उससे कहा, हाँ। उसने उससे कहा, इसलिए हर एक शास्त्री जो स्वर्ग के राज्य का चेला बना है, उस गृहस्थ के समान है जो अपने भंडार से नई और पुरानी वस्तुएँ निकालता है। जब यीशु ये सब दृष्टांत कह चुका तो वहाँ से चला गया और अपने नगर में आकर उनके आराधनालय में उन्हें ऐसा उपदेश देने लगा कि वे चकित होकर कहने लगे, उसको यह ज्ञान और सामर्थ्य के काम कहाँ से मिले? क्या यह बड़ई का बेटा नहीं? और क्या इसकी माता का नाम मरियम और इसके भाइयों के नाम याकूब, यूसुफ, शिमोन और यहूदा नहीं? और क्या इसकी सब बहनें हमारे बीच में नहीं रहती? फिर इसको यह सब ज्ञान कहाँ से मिला? इस प्रकार उन्होंने उसके कारण ठोकर खाई, पर यीशु ने उनसे कहा, भविष्यवक्ता का अपने देश और अपने घर छोड़ और कहीं निरादर नहीं होगा, होता। और उसने वहाँ उनके अविश्वास के कारण बहुत से सामर्थ्य काम नहीं किए। प्रभु की स्तुति हो। मसीह में मेरे प्रिय भाई और बहनों, जिन वचनों को हमने यहाँ पर पढ़ा है, उसके अंदर हम स्वर्ग के राज्य के बारे में हम पढ़ते हैं, जो कि हमारे उद्धारकर्ता यीशु मसीह ने दृष्टांत दे देकर उसके राज्य के बारे में यहाँ पर समझाया है। कुछ बातों को हम उस पर आज ध्यान करेंगे कि परमेश्वर का राज्य कैसे स्थापित होता है और कैसे वो फैलता है, और जब इस संसार का अंत होगा तब उस राज्य का क्या होगा, उसके बारे में यहाँ पर कुछ बातों को हमने पढ़ा है, उस पर हम ध्यान करेंगे।
सबसे पहले हम उस बात पर हम ध्यान करेंगे कि परमेश्वर का राज्य क्या है और वो कैसे प्राप्त होता है। जब यीशु मसीह संसार में आए, उसके पहले यूहन्ना बपतिस्मा करने वाला प्रकट हुआ, जो कि परमेश्वर ने उसे उसके राज्य के मार्ग को तैयार करने के लिए भेजा था और उसने उस राज्य के बारे में प्रचार किया। जब वो प्रचार कर रहा था तो लोगों को बता रहा था। यूहन्ना तीन और दूसरी आयत में हम पढ़ते हैं कि मन फिराओ क्योंकि स्वर्ग का राज्य निकट आ गया है। और जब यीशु मसीह ने भी जब सुसमाचार का प्रचार करना आरंभ किया, तब यही बात शुरू में बताई कि मन फिराओ क्योंकि स्वर्ग का राज्य निकट आया है। इसका मतलब स्वर्ग का राज्य को पाने के लिए हर मनुष्य के लिए जरूरत है कि मन फिराए, पश्चाताप करें, अपने पापों से पश्चाताप करें और वहां से परमेश्वर के राज्य की शुरुआत होती है, वहां से उसके राज्य की स्थापना होती है। और इसलिए मत्ती रचित सुसमाचार बारहवें अध्याय और अट्ठाईस आयत में भी हम पढ़ते हैं, वहां पर यीशु मसीह ने खुद कहा कि यदि मैं परमेश्वर की आत्मा की सहायता से दुष्ट आत्मा को निकालता हूं तो परमेश्वर का राज्य तुम्हारे पास आ पहुंचा है। परमेश्वर की आत्मा के द्वारा जब दुष्ट आत्मा जब मनुष्य के जीवन में से जब निकल जाते हैं तो परमेश्वर का राज्य उसके पास आ पहुंचता है। जब हम मन फिराते हैं, मन फिराने की जरूरत क्यों होती है? क्योंकि हर मनुष्य जो है पाप के अंदर जन्म लेता है। हर मनुष्य परमेश्वर की महिमा के रहित है। सबने पाप किया है, कोई भी धर्मी नहीं है। और इसलिए परमेश्वर का राज्य है उसको स्थापित करने के लिए जो दूसरा राज्य, जो अंधकार का राज्य है, पाप का जो साम्राज्य है, दुष्टता का जो राज्य है, अंधकार का राज्य है, उसको हटाने की जरूरत होती है। और इसीलिए हर मनुष्य के लिए जरूरी है कि पश्चाताप करे, अपने अपने पापों को मानकर पश्चाताप करे, मन फिराए, तब प्रभु का राज्य हमारे अंदर आता है। हम जानते हैं कि संसार में अंधकार का राज्य बहुत तेज से प्रकट हो रहा है, अंधकार का राज्य फैला हुआ है।
सारी सृष्टि उस अंधकार के वश में पड़ी हुई है। लेकिन जब यीशु मसीह आया, संसार की ज्योति बनकर आया और उसी के द्वारा जब उसका राज्य प्रकट होता है, अंधकार का राज्य चला जाता है और ज्योति का राज्य प्रकट होता है। और इसलिए जब पतरस ने भी जब प्रचार करना शुरू किया, सुसमाचार प्रचार करना शुरू किया, तब उस राज्य की बातें वो समझाता रहा कैसे यीशु मसीह इस संसार में आकर उसने मनुष्य के लिए अपने आप को सौंप दिया, तीसरे दिन जी उठा, पुनरुत्थान पाकर वो जी उठा और हमारे लिए उसने उस अनंत जीवन देने के लिए उसने उस काम को पूरा किया है। और उस बात को प्रेरितों के काम दूसरे अध्याय में हम पढ़ते हैं, सैंतीस अड़तीस आयत में, वहां पर भी हम पढ़ते हैं, तब सुनने वालों के हृदय छिद गए और वे पतरस और शेष प्रेरितों से पूछने लगे, हे भाइयों, हम क्या करें? पतरस ने उनसे कहा, मन फिराओ और तुम में से हर एक अपने अपने पापों की क्षमा के लिए यीशु मसीह के नाम से बपतिस्मा लो, तब तुम पवित्र आत्मा का दान पाओगे। मन फिराओ और तुम में से हर एक अपने अपने पापों की क्षमा के लिए यीशु मसीह के नाम से बपतिस्मा लेना है। आज जो लोग मसीह के पास आते हैं, लोगों की इच्छा होती है कि हम भी जीवन पाए, हम भी उसके राज्य के हम भागी हो जाएं। अगर उस बात को मान लेते हैं कि यीशु मसीह संसार में मेरे पापों के लिए आया, मेरे पापों का दंड उसने क्रूस पर ले लिया, मेरे ही पापों के लिए उस पर ताड़ना पड़ी, उसने प्राण को दिया, वो कब्र में गया और तीसरे दिन वो जी उठा और उसके द्वारा मुझे जीवन प्राप्त होता है। अगर उस बात पर हम विश्वास करते हैं, आज ही हम मन फिराकर हमें क्या करना है, उसके राज्य के, उसके राज्य को हमें ले लेना है, उसके राज्य को ले लेना है। ऐसे हमारे जीवन के अंदर स्वर्ग का राज्य स्थापित हो जाता है। यहाँ पर हम देखते हैं कि एक राई का दाना जो बहुत छोटा होता है, उस राई के बीज के अंदर जीवन रहता है, उत्पन्न करने की सामर्थ्य रहती है। आज जब हम राज्य का सुसमाचार हम सुनते हैं, उसके अंदर जीवन उत्पन्न करने की सामर्थ्य रखी है। और इसलिए अगर राज्य का वचन जब हमारे पास आता है, उसे हमें मान लेना है, हमारे हृदय के अंदर उस वचन पर विश्वास करना है, चाहे वो, वो छोटा क्यों ना हो। परमेश्वर का वचन, उसका शब्द जिसके द्वारा हम जीते हैं, वो जब हमारे पास आता है, उसके अंदर जीवन उत्पन्न करने की सामर्थ्य है। वो छोटा तो होता है, लेकिन जब उसको जमीन के अंदर डाला जाता है, वो बढ़ने लगता है और दूसरे साग पात से वो बड़ा होता है और एक पेड़ के समान हो जाता है और आकाश, आकाश के पक्षी उस पर बचे, बसेरा करते हैं। मसीह में मेरे प्रियो, जब उस बीज के अंदर जो हमारे हृदय के अंदर डाला जाता है, वो बढ़ने लगता है, वो एक पेड़ के समान हो जाता है और हमारे अंदर उस जीवन को लाता है। उसके द्वारा बहुत सा फल उत्पन्न होता है। परमेश्वर हमें ऐसा पेड़ बनाना चाहता है जिसके अंदर अनेक फल लगे और इतना ही नहीं, लेकिन उसी जीवन में से बहुत से लोग जीवन को पाए। पतरस यहाँ पर बता रहा है कि यह प्रतिज्ञा तुम और तुम्हारी संतानों और उन सब दूर दूर के लोगों के लिए भी है जिनको प्रभु हमारा परमेश्वर अपने पास बुलाएगा। सबके लिए है यह बीज, सबके लिए है। जो कोई उसको लेता है उसको जीवन मिलता है, उसको परमेश्वर के राज्य में स्थान प्राप्त होता है। इसलिए हर मनुष्य के लिए वह जरूरी है कि मन फिराए, पापों से पश्चाताप करें और उसके पास, यीशु मसीह के पास आकर उसके जीवन को ले लें। आगे हम पढ़ते हैं कि स्वर्ग का राज्य खमीर के समान है, जिनको किसी स्त्री ने लेकर तीन पसेरी आटे में मिला दिया और होते होते वह सब खमीरा हो गया। हम सोचते हैं कि परमेश्वर का राज्य कैसे फैलेगा, कैसे फैलेगा? एक खमीर के समान है। यहाँ पर खमीर मतलब पाप नहीं, उसका मतलब पाप नहीं है, लेकिन खमीर मतलब आटे में मिलाने वाली एक ऐसी चीज है जिसके द्वारा पूरा आटा खमीरा हो जाता है, आटा फूलने लगता है। और इसलिए ये दृष्टांत जो दिया गया है कि परमेश्वर का राज्य ऐसा ही है। एक खमीर जब आटे में मिलाया जाता है तो पूरा आटा का वो खमीरा कर देता है। वैसे ही जब परमेश्वर का राज्य, ज्योति का राज्य प्रकट होता है, परमेश्वर का जीवन संसार में प्रकट होता है, तब वह फैलने लगता है। वो एक खमीर के समान फैलने लगता है, उसकी कोई सीमा नहीं है। पृथ्वी के छोर तक उसके सुसमाचार को प्रचार किया जाएगा। प्रभु का वचन है और यीशु मसीह ने भी आज्ञा दी है कि तुम सारे जगत में जाकर राज्य का सुसमाचार को प्रचार करना है। सारे जगत में जाकर तुम पृथ्वी के छोर तक तुम मेरे गवाह होंगे। पृथ्वी के छोर तक उसके राज्य के सुसमाचार फैलाया जाएगा और इसलिए जो कोई उस पर विश्वास करेगा उसको अनंत जीवन मिलेगा। परमेश्वर का राज्य अटल राज्य है, उसका कभी भी अंत ना होगा। उस अविनाशी राज्य के लिए उसने हमें बुलाया है। मसीह में प्रियो, आज हम उस पर विश्वास करें।
जब हम उसके राज्य के भागी हो गए हैं, हमारे लिए सौभाग्य की बात है कि हम उसके राज्य के हम वारिस ठहराए गए हैं। मसीह यीशु में आज मुझे और आपको उसके साथ संगी वारिस ठहराया है। उसके साथ हम राज्य करेंगे। दृष्टांतों में यीशु मसीह ने बहुत सी बातों को उसके राज्य के बारे में सिखाया और जो यीशु मसीह जो कुछ भी बातें कहता था वो दृष्टांत में कहता था, क्योंकि उसके राज्य के लोगों को उसकी बातों को समझने के लिए उसको उसको ज्ञान दिया गया है। और इसलिए यीशु मसीह ने जब वो कह रहा है कि जो सब बातें दृष्टांतों में लोगों से कही और बिना दृष्टांत उनसे कुछ न कहता था कि वचन भविष्यवक्ता के द्वारा कहा गया था कि वो पूरा हो, मैं दृष्टांत कहने को अपना मुंह खोलूंगा, मैं उन बातों को जो जगत की उत्पत्ति से गुप्त रही है प्रकट करूंगा। मसीह में मेरे प्रियो, जिन बातों को हम सुन रहे हैं, जिन बातों को हम आज हम ध्यान कर रहे हैं, यह जगत की उत्पत्ति से वो गुप्त रखी हुई बातें हैं, उसको यीशु मसीह प्रकट कर रहा है, उसको यीशु मसीह प्रकट कर रहा है। हम उसके राज्य के संतान हैं, उसका प्रकाश हम पर उसने चमकाया है, हमें उसने अंधकार के वश से छुड़ाकर उसके प्रिय पुत्र के राज्य में वो लेकर आया है। आज जब हम यीशु मसीह को स्वीकार किया है, हमारे अंदर स्वर्ग का राज्य स्थापित हो चुका है, हम उसके राज्य के भागी हैं और उसके राज्य के द्वारा जो जीवन प्रकट हो रहा है उस जीवन को हम प्रकट कर रहा है। क्योंकि वचन में लिखा है, जिसके पास पुत्र है उसके पास जीवन है, जिसके पास पुत्र नहीं उसके पास जीवन नहीं है। परमेश्वर के पुत्र यीशु मसीह में जीवन है और वो अनंत जीवन आज हमारे अंदर प्रकट किया गया है। और इसलिए हम उसके राज्य में के अंदर हमें बढ़ना है, लगातार उसके वचनों को पढ़ते रहना है, लगातार उस पर ध्यान करते रहना है, उसके मनन करता रहना है। उस परमेश्वर का वचन जो बीज के समान है हमारे अंदर उगना है, वो हमारे अंदर फैलना है और दूसरों के अंदर भी उस राज्य के सुसमाचार को हमें सुनाना है। यही बात यीशु मसीह बताना चाहता है कि वो उस राज्य को हम कैसे बनाए रखें, उस राज्य को हम कैसे बनाए रखें। यहाँ पर एक जंगली बीज के दृष्टांत की भी व्याख्या की गई है। जब उनके चेलों ने उसके पास आकर कहा कि खेत में जंगली दाने का दृष्टांत हमें समझा दे। यहाँ पर उसके चेले भी दृष्टांत को नहीं समझ पा रहे थे, लेकिन आज हमारे लिए आशीष यही है कि आज हमारे लिए यीशु मसीह ने उसके संबोधक को, उस सलाहकार को भेजा है। उसके पवित्र आत्मा के द्वारा आज हम उसके वचन को समझ सकते हैं, उसके रहस्य को हम समझ सकते हैं, उसके राज्य के बारे में हम समझ सकते हैं। यहाँ पर उनके चेले उन बीज बोने वाले का दृष्टांत वो नहीं समझ पा रहे थे। जंगली बीज का दृष्टांत जो उसके पहले आयत में हम सुन चुके हैं, पढ़ चुके हैं कि एक जंगली बीज बोने वाला दाने बोकर चला गया और अच्छे बीज बोने वाले मनुष्य का पुत्र के बारे में हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं कि यीशु मसीह जो मनुष्य का पुत्र अच्छा बीज बोने वाला था और ये खेत जो है संसार है, बीज राज्य की संतान और जंगली बीज दुष्ट की संतान है। आज संसार में अच्छे बीज भी है, जंगली बीज भी है और इसीलिए हमें सावधानी रखना है, हमें सावधान रहना है। जिस शत्रु ने उनको बोया वो शैतान है, कटनी जगत का अंत है और काटने वाला स्वर्गदूत है। जैसे जंगली दाने बटोरे जाते और जलाए जाते हैं, वैसे ही जगत के अंत में होगा। मनुष्य का पुत्र अपने स्वर्गदूतों को भेजेगा और उसके राज्य में से सब ठोकर के कारणों को और कुकर्म करने वालों को इकट्ठा करेंगे और उन्हें आग के कुंड में डालेंगे, जहाँ रोना और दांत पीसना होगा। उस समय धर्मी अपने पिता के राज्य में सूर्य के समान चमकेंगे, जिसके कान हो वह सुन ले। जिसके कान हो वह सुन ले। इस राज्य की बात को जिसके कान हो वह सुन ले। इस संसार का अंत निकट है, इस संसार का विनाश निकट है, भयंकर विनाश होने वाला है। उसके पहले उसके राज्य को हम प्राप्त कर लें, उसके राज्य के भागी होकर हम उसके राज्य में बढ़ते जाएं। जंगली दाना शत्रु बोकर चला जाता है। आज जब संसार में हम जीते हैं, मसीह की कलीसिया में भी हम जब देखते हैं, वहां पर भी जब प्रभु का वचन प्रकट होता है, अच्छा बीज प्रकट होता है, जो जीवन देने वाला है, जो हमारी उन्नति करता है, हमें बचाता है। लेकिन ऐसे जंगली बीज भी वहां पर बोया जाता है, शत्रु शैतान के द्वारा, कुछ ऐसे दुष्ट लोगों के द्वारा बोया जाता है, जिनके द्वारा जंगली बीज भी वहां पर उगने लगते हैं। लेकिन परमेश्वर का धन्यवाद हो, उसने हमें उसके राज्य के संतान बनाए।
हम उस जंगली बीज को पहचान पहचान सकते हैं, उसके कामों के द्वारा हम पहचान सकते हैं। हर एक पेड़ उसके फल के द्वारा पहचाना जाता है और इसीलिए हमें ऐसे लोगों से सावधान रहना है। दुष्ट की उन भरमाने वाली बातों से हमें सावधान रहना है। परमेश्वर का वचन हमें ज्ञान सिखाता है। परमेश्वर का वचन हमें सच्चाई में अगुवाई करता है। यीशु मसीह जब इस संसार में आया, वो अनुग्रह और सच्चाई से परिपूर्ण होकर आया। उसमें परमेश्वर की परिपूर्णता वास करती है। मसीह का वचन हमारे अंदर बढ़ना चाहिए और उसी के द्वारा हम उसके राज्य में हम फैलेंगे, फूलेंगे, बढ़ते जाएँगे। शत्रु शैतान चाहे कैसी भी कोशिश क्यों ना करें, उसके हथियार को हमें तोड़ डालना है, उसके हथियार को हमें नष्ट करना है। जब संसार का अंत होगा, स्वर्गदूत आएँगे और उस कुकर्म करने वालों को इकट्ठा करेंगे, आग के कुंड में डालेंगे, वहाँ रोना और दांत पीसना होगा। भयंकर दर्द, भयंकर दुख अनंत काल तक दुख में पड़े रहेंगे ऐसे दुष्ट लोग। और इसीलिए मसीह यीशु हमें बचाने के लिए संसार में आया। हमें अंत अनंत काल तक रोना और दांत पीसना ना हो, ना करना पड़े, इसलिए यीशु मसीह उसके राज्य की बात को हम प्रकट कर रहे हैं। और इसलिए वो कह रहा है कि जिसके कान हैं वो सुन ले। परमेश्वर हमें सुनने वाले कान देता है, हमें देखने वाली आँखें देता है। इसलिए परमेश्वर के वचन को आत्मा की दृष्टि से हम देखें, परमेश्वर के वचन को हम पढ़ें, उसको समझें। यहाँ पर लिखा हुआ है कि अंत के समय में, जगत के अंत में जंगली दाने बटोरे जाएँगे, जलाए जाएँगे, लेकिन उसके धर्मी लोग पिता के राज्य में सूर्य के समान चमकेंगे। उसके धर्मी लोग उसके राज्य में सूर्य के समान चमकेंगे। आज परमेश्वर का राज्य हमारे अंदर प्रकट है, परमेश्वर का राज्य हमारे अंदर बढ़ रहा है। अंधकार के राज्य को दूर करना है, अंधकार के राज्य को नष्ट करना है। और इसलिए जब मसीह का राज्य हमारे अंदर है, उसको फैलाना है सुसमाचार के द्वारा, गवाही के द्वारा, अनेक माध्यमों के द्वारा उसके सुसमाचार को, उसके राज्य को फैलाना है। मसीह में मेरे प्रियो, उसका राज्य का मूल्य बहुत बड़ा है। आगे हम चवालीस आयत से पढ़ते हैं तो उसके राज्य के मूल्य के बारे में यहाँ पर बताया गया है कि स्वर्ग का राज्य उस खेत में छिपे हुए धन के समान है, जिसे किसी मनुष्य ने पाया और छिपा दिया और आनंद के मारे जाकर अपना सब कुछ बेच दिया और उस खेत को मोल लिया है। प्रियो, परमेश्वर का राज्य ऐसा है, कितना मूल्यवान है, जो हमें मुफ्त में परमेश्वर का अनुग्रह हम पर हुआ हमें मिलता है। लेकिन यहाँ पर लिखा हुआ है कि एक छिपे हुए धन के समान है, बहुत मूल्यवान है। और किसी मनुष्य ने जब पाया तो उसने आनंद के मारे सब कुछ उसका जो भी था सब कुछ बेच दिया, सारी प्रॉपर्टी उसने बेच दी, उनके पास जो कुछ भी था सब कुछ बेचकर उस खेत को उसने मोल लिया है। जिस खेत के अंदर उसने पाया उसके अंदर छिपा दिया और बाद में जाकर उसने उसके पास जो कुछ भी था सब कुछ बेचकर उसी खेत को ले लिया, उस धन को पाने के लिए, उस छिपे हुए धन को पाने के लिए। परमेश्वर का राज्य आज ऐसा धन है जो छिपा हुआ धन है, मसीह यीशु के नाम में जो हमें मिलता है, उस मसीह के नाम के अंदर वो छिपा हुआ है। परमेश्वर का राज्य वो एक अनमोल मोती के समान है। आगे लिखा है, फिर स्वर्ग का राज्य के व्यापारी के समान है जो अच्छे मोतियों की खोज में है था। जब उसे वो बहुमूल्य मोती मिला तो उसने जाकर अपना सब कुछ बेच डाला और उसे मोल लिया। मसीह में मेरे प्रियो, उस व्यापारी को देखें जो उस बहुमूल्य मोती की खोज में था। जब वह मोती मिल जाता है तब वह सब कुछ बेचकर उसे मोल लेता है। कितना बहुमूल्य स्वर्ग का राज्य जिसके अंदर हमें बुलाया गया है। हमारी बुलाहट उसके राज्य के लिए है, हमें राज्य करने के लिए बुलाया गया है और इसलिए उसका राज्य जो अटल रहेगा, उसका विनाश कभी ना होगा। दानिय्येल की पुस्तक में 7:14 में भी हम पढ़ते हैं कि उसका राज्य अटल रहेगा, उसका राज्य अविनाशी होगा, उसका अनंत तक रहने वाला, अटल रहने वाले राज्य के लिए उसने हमें बुलाया है, उसने हमें चुना है। तो हमारी जो चुनाव है, हमारी जो बुलाहट है, उसको हम जानें। परमेश्वर के राज्य के लिए हमें बुलाया गया है। और इसलिए जब पतरस जब प्रचार कर रहा था, लोग मन फिरा रहे थे, लोग यीशु मसीह के नाम से पापों के पश्चाताप कर कर बपतिस्मा ले रहे थे, तब आगे उसी प्रेरितों के काम में वो कह रहा है कि तुम वो गवाही दे देकर समझाया कि अपने आप को टेढ़ी जाति से बचाओ, टेढ़ी जाति से बच के रहना है, उस कड़वे बीज से बच के रहना है। आज जब हम बढ़ते हैं मसीह की देह के अंदर, मसीह की कलीसिया में, टेढ़ी जाति से बच के रहना है। आज कलीसिया के अंदर भी भेड़ के वेश में भेड़ियां जब चली आती हैं बहुत सी ऐसी भरमाने वाली बातों से अच्छे विश्वास करने वाले लोगों को भुला देते हैं, विश्वास करने वालों को भटका देते हैं। लेकिन परमेश्वर के वचन पर विश्वास करें, परमेश्वर के वचन को थामे रहे, उस दृढ़ चट्टान पर हमें अपने आप को बढ़ाना है। परमेश्वर ने हमें मसीह यीशु में सेहत में धर्मी ठहराए हैं, मुफ्त में उसमें हमें धर्मी ठहराए हैं, उसकी धार्मिकता हमने पाई है। यीशु मसीह वो हमें धर्मी बनाने के लिए खुद खुद पाप रूप बना। दूसरे कुरिन्थी पांचवें अध्याय में हम पढ़ते हैं कि हमारे, हमें धर्मी बनाने के लिए वो हमारे लिए पाप रूप ठहरा कि ताकि हम धर्मी बन जाए। नीति वचन चार अठारह में भी पढ़ते हैं, धर्मियों की चाल उन चमकती हुई ज्योति के समान है जिसका प्रकाश दोपहर तक अधिक अधिक बढ़ता जाता है। मसीह में मेरे प्रियो, अगर आप अगर मसीह में हैं, आपका प्रकाश दोपहर तक अधिक अधिक बढ़ता जाना चाहिए। प्रकाश कम ना होना चाहिए। अंधकार को मिटाना है, शत्रु की ताकत को मिटाना है। जो लोग दुष्ट के वश में हैं, पाप के वश में पड़े हैं, जो क्रोध के संतान हैं, दंड के अधीन हैं, ऐसे लोगों को बचाना है, उसको बाहर निकालना है। परमेश्वर ने हमें अधिकार दिया है, हम उसके राज्य के संतान हैं। परमेश्वर का राज्य क्या है? आज जब हम इस संसार में जीते हैं, परमेश्वर का राज्य खाना पीना नहीं है, परंतु धर्म और मेल मिलाप और वह आनंद है जो पवित्र आत्मा से होता है। आज परमेश्वर की आत्मा हमारे अंदर है, परमेश्वर की आत्मा की सामर्थ्य हमारे अंदर है। वो हमें दिन प्रतिदिन बढ़ाता है, हमें बल देता है, दिन प्रतिदिन हमें उन्नति देता है। और इसीलिए उसकी धार्मिकता में, उसके मेल मिलाप में, उसकी शांति में हमें बढ़ना है। उसके आनंद, परमेश्वर का आनंद जो हमारा बल है, उसको लेकर हमें चलना है और परमेश्वर के राज्य को स्थापित करना है। उसका परमेश्वर के राज्य का मूल्य जाने। पहला पतरस एक तेईस में लिखा है, क्योंकि तुमने नासमान नहीं पर अविनाशी बीज से परमेश्वर के जीवते और सदा ठहरने वाले वचन के द्वारा नया जन्म पाया है। सदा ठहरने वाले वचन के द्वारा नया जन्म पाया है। उस जीवते और सदा ठहरने वाले वचन के द्वारा हमने नया जन्म पाया, हमने नया जीवन पाया है। यूहन्ना रचित सुसमाचार में भी हम वहाँ पर पाते हैं कि कैसे हमें जीवन प्राप्त होता है।
कैसे हमें जीवन प्राप्त होता है? यीशु मसीह ने खुद कहा यूहन्ना तीन पांच में, मैं तुझसे सच सच कहता हूं, जब तक कोई मनुष्य जल और आत्मा से न जन्मे तो वो परमेश्वर के राज्य में प्रवेश नहीं कर सकता। प्रवेश में, परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करने के लिए हमें जल से, मतलब कि परमेश्वर के वचन से और आत्मा से जन्म लेना है। पवित्र आत्मा जो हर विश्वास करने वालों को दिया जाएगा, प्रतिज्ञा की है, उस पर विश्वास करें। आज पवित्र आत्मा के वरदान को हम पालें जिसकी प्रतिज्ञा हमारे लिए दी गई है। उसकी आत्मा की अगुवाई में चलें, उसके वचन से हम पूरे पूरे हमें धोकर हमें शुद्ध करना है। हर प्रतिदिन उसके वचन में हमें शुद्ध होना है, आत्मा में हमें चलना है और उसके राज्य में प्रवेश कर सकते हैं। हम कैसे उसके राज्य में बना रहेंगे, कैसे उसके राज्य में हमें प्रवेश करना है? दूसरा पतरस उसका एक और दस और ग्यारह आयत में इस प्रकार लिखा है, इस कारण हे भाइयों, अपने बुलाए जाने और चुन लिए जाने के सिद्ध करने का भला भांति यत्न करते जाओ, क्योंकि यदि ऐसा करोगे तो कभी भी ठोकर ना खाओगे, वरन इस रीति से तुम अप-, हमारे प्रभु और उद्धारकर्ता यीशु मसीह के अनंत राज्य में बड़े आदर के साथ प्रवेश करने पाओगे। अपने बुलाए जाने और चुन लिए जाने को सिद्ध करने का भली भांति यत्न करते जाओ। मसीह में हमारे बुलाए जाने की जो मंशा है, जो आशा है, हमें चुन लिए गए हैं, उसे सिद्ध करने के लिए हमें भली भांति यत्न करना है, हमें यत्न करना है। और यदि हम ऐसा करेंगे तो हम कभी भी ठोकर ना खाएंगे। उसी मत्ती रचित सुसमाचार इस तेरहवें अध्याय में हम देखते हैं, आगे जब यीशु मसीह जब वहां से चला गया, एक नगर में आकर, एक आराधनालय में आकर जो प्रचार करता है, तो बहुत से लोग उसके अविश्वास के कारण उन लोगों ने यीशु मसीह जो उपदेश दे रहा था, जो आश्चर्य कर्म कर रहा था, उन बातों पर अविश्वास लाकर वो कहने लगे, क्या यह बड़ई का बेटा नहीं? वो सुथार का बेटा नहीं? क्या वो मरियम का बेटा नहीं? क्या उनके भाई हमारे बीच में नहीं है? याकूब, यूसुफ, शमौन, यहूदा, और क्या उसकी बहनें यहां नहीं रहती हमारे बीच में? तो उसके पास यह ज्ञान कहां से आया? आज बहुत से लोग ठोकर खाते हैं, यीशु मसीह के सुसमाचार को सुनकर भी ठोकर खाते हैं। लेकिन यहां पर हम पढ़ते हैं कि अगर हम ऐसा करेंगे, हमारे बुलाए जाने और चुन लिए जाने की सिद्ध करने का भली भांति करेंगे, यत्न करेंगे, हम कभी भी ठोकर ना खाएंगे। और इस रीति से हम प्रभु हमारे उद्धारकर्ता यीशु मसीह के अनंत राज्य में बड़े आदर के साथ प्रवेश करने पाओगे। मसीह में मेरे प्रियो, हमें आदर के साथ उसके राज्य में प्रवेश करना है। उसका राज्य अटल है। उसके राज्य करने के लिए हमें बुलाया है। जब उसके राज्य में हम जाएँगे, वहाँ पर अनंत काल तक हम सुख, आनंद और शांति में रहेंगे। इसलिए प्रभु का वचन कहता है, जिसके कान हो वो सुन ले। आज उसके राज्य को फैलाना है, उसके राज्य में बढ़ना है। छोटी सी शुरुआत हो फिर भी विश्वास करें, प्रभु उसको बढ़ाएगा, प्रभु उसको बढ़ाएगा। राई के दाने के जितना अगर छोटा सा भी उस राज्य का बीज हमारे अंदर है, वो बढ़ता चला जाएगा। उस पर विश्वास करें, उस पर चलें, उस पर ध्यान करें, निरंतर प्रभु हमें बढ़ाएगा और उसके राज्य में प्रवेश करने के लिए प्रभु हमें मदद करेगा। पवित्र आत्मा जो हमारा मददगार है, वो हमारा सहायक है, वो सच्चाई में अगुवाई करने वाली आत्मा है, वो ज्ञान और बुद्धि की आत्मा है, वो पराक्रम की आत्मा है, जिसके द्वारा वो हमें चलाता है, वो संयम की आत्मा है। विश्वास से चलें, विश्वास के उस राज्य को ले लें, विश्वास के उस राज्य को फैलाए, जिसकी आज्ञा यीशु मसीह ने मरकुस रचित सुसमाचार सोलहवें अध्याय में कहा गया है कि सारी पृथ्वी में जाकर तुम सुसमाचार को प्रचार करो, जो कोई विश्वास करेगा उसी का उद्धार होगा। आज जो कोई विश्वास करता है उसी के लिए अनंत जीवन है। इसलिए मसीह में मेरे प्रियो, उस राज्य की बात को हमें फैलाना है, राज्य की बात को हमें हमारे अंदर बढ़ना देना है। परमेश्वर का राज्य हमारे अंदर है, ज्योति का राज्य हमारे अंदर है। अंधकार का राज्य को दूर करने के लिए और ज्योति का राज्य को फैलाने के लिए, बढ़ाने के लिए मसीह यीशु में मुझे और आपको चुना है। और जब हम उसके इच्छा के अनुसार जब हम करेंगे, परमेश्वर को वो भाता है। उसकी इच्छा पर जब हम चलते हैं, उसका राज्य का कभी भी अंत ना होगा। और मैं और आज, मैं और आप अनंत काल तक रहने वाले उस राज्य के राज्य में होंगे। और मैं चाहता हूँ परमेश्वर इन वचनों के द्वारा आप सभी को आशीषित करें। आमीन।